राजौरी के डेरा की गली के घने जंगलों में सुरक्षा बलों का महा ऑपरेशन चल रहा है। आज महा ऑपरेशन का छठवां दिन है। लगातार jammu Kashmir Police, भारतीय सेना और साथ में CRPF के विशेष कमांडो जंगल की छान मार रहे हैं ताकि जो एक कायर आतंकी थे चार, तीन से चार, उनकी धरपकड़ की जा सके, उनको न्यूट्रलाइज किया जा सके। दरअसल राजौरी और पुंछ के इलाके में सुरक्षा बलों ने इस साल अब तक तकरीबन 27 आतंकियों को ढेर किया है। ये 27 आतंकी तकरीबन लाइन ऑफ कंट्रोल के उस तरफ से आए थे, यानी कि पाकिस्तानी आतंकी थे। लेकिन इन सब के बीच 21 तारीख को तीन बज के पैंतालीस मिनट पे जब भारतीय सेना की दो वाहनें जारी थी तो उसी बीच में आतंकियों की तरफ से फायरिंग की गई, जिसमें भारतीय सेना के चार जवान वीरगति को प्राप्त हुए और तीन जवान जो है वो इंजर्ड हुए, जिनका उपचार इस वक्त चल रहा है। लेकिन इन सब के बीच हम आपको घने जंगलों के बीच लेके आए हैं ताकि हम आपको दिखा सकें कि सुरक्षा बलों के सामने चैलेंजेस क्या है। दरअसल ये घने जंगल सबसे बड़ा चैलेंज सुरक्षा बलों के सामने है और उसी बीच में जो नेचुरल केव्स हैं वो यहाँ पर अलग-अलग जगहों पे बनी हुई है, जिसका इस्तेमाल आतंकियों की तरफ से हाइड आउट की तरह किया जाता है, जिसका इस्तेमाल आतंकियों की तरफ से हथियार, गोला बारूद छुपाने की तरह किया जाता है। हम आपको Natural Cave दिखाने की कोशिश करेंगे। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं और ये देखिए, ये है Natural Cave जहां पर आतंकी जो है वो छुपे रहते हैं, अपना राशन, हथियार और खुद यहाँ पर इन्हीं घने जंगलों के अंदर छुपे होते हैं ताकि हमारे सुरक्षा बलों की आंखों से बच सके। ये देखिए, ये किस तरीके की यहाँ पर जो Natural Cave है जो आप देख रहे हैं, और ये Natural Cave तकरीबन कई मीटर लंबी है, जिसका इस्तेमाल आतंकी जो है वो यहाँ पर करते हैं ताकि हमारी सुरक्षा बलों की आंखों से बच सके। लेकिन घने जंगल के बीच सुरक्षा बल महा ऑपरेशन चला रहे हैं ताकि जल्द से जल्द आतंकियों को न्यूट्रलाइज किया जा सके। इसी तरीके की एक केव जो है वो कालाकोट में थी, जिसको हाल ही में ही सुरक्षा बलों ने ध्वस्त किया है और वहीं कालाकोट इलाके में आतंकी कमांडर क्योरी रहता था, जिसको न्यूट्रलाइज कालाकोट के अंदर हाल ही में ही सुरक्षा बलों ने किया। क्योरी मास्टरमाइंड था डांगरी आतंकी हमले का। लेकिन इन सब के बीच जिस तरीके से 21 तारीख को सुरक्षा बलों पे, सुरक्षा बलों की गाड़ी पे आतंकियों की तरफ से हमला किया गया, उसके बाद इन्हीं घने जंगलों के अंदर आतंकी जो है वो छुप जाते हैं। राजौरी और पुंछ की अगर बात की जाए, वहां पर इसी तरीके की कई नेचुरल केव्स हैं जिसका इस्तेमाल आतंकियों की तरफ से किया जाता है। ये देखिए, कई जगहों पे नदी नाले भी गुजरते हैं जहां पर आतंकियों की तरफ से जो पानी, पानी जो है आतंकी यहाँ से पानी भी लेते हैं, यानी कि घने जंगलों में कई जगहों पे जो वाटरफॉल है वो भी है। लेकिन इन सब के बीच आपको बता दें, सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक राजौरी और पुंछ के इलाके में तकरीबन 25 से 30 आतंकी सक्रिय हैं। वहीं सूत्रों से जा, जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक 200 से 250 आतंकी इस वक्त लॉन्च पैड पर हैं। 17 लॉन्चिंग पैड, 17 ट्रेनिंग कैंप, सैंतीस लॉन्चिंग पैड, ये संख्या है Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में आतंकियों की तरफ से चलाए जा रहे लॉन्च पैड और ट्रेनिंग कैंप्स की। आपको आप बता दें कि आतंकी संगठन अलबदर, जैश, लश्कर, हिजबुल मुजाहिदीन की तरफ से ये लॉन्च पैड और ट्रेनिंग कैंप चलाए जा रहे हैं पाकिस्तानी सेना और Pakistan की खुफिया एजेंसी आईएसआई की तरफ से। वहीं एसएसजी कमांडोज की तरफ से इन आतंकियों को ट्रेनिंग दी गई है कि किस तरीके से जंगल वॉरफेयर में, क्लोज कॉम्बैट में लड़ना है। आपको बता दें कि तकरीबन जो लॉन्च पैड है वो Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर के नीलम वैली, लीपा वैली, वहीं कोटली, मीरपुर, साथ में जो पड़ मोहल्ला, ये ऐसे इलाके हैं जहां पर आतंकियों की तरफ से लॉन्च पैड और ट्रेनिंग कैंप चलाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि लगातार सुरक्षा बलों की तरफ से महा ऑपरेशन चलाया जा रहा है। हमारा मकसद यहाँ पे पहुंचने का था कि आपको दिखा सके कि किस तरीके की नेचुरल केव्स इन घने जंगलों में होती हैं और वो कौन सी चुनौतियां हैं जो सुरक्षा बलों के सामने हैं। और यही वजह है कि लगातार ऑपरेशन में जो टाइम है वो लग रहा है ताकि जल्द से जल्द इन आतंकियों का सफाया जो है वो सुरक्षा बल कर सके। कैमरा पर्सन अनुदीप शर्मा के साथ अंकित भट्ट, TV9 Bharatvarsh के लिए।